आज हम कैसिल सुनकोट के पिछड़े इलाकू में पहुंचे और यहाँ पार हमें घरीब अवाम की खिद्मत करने का जो मोका मिला यह हमारे लिए बड़े फखर की और बड़े खुशी की बात है क्योंके घरीबूं की खिद्मत करके ही हम खुदा की रहमत पहसिल कर सकते हैं हम तार्मिक इमार्टों को बड़ा बनाने की सोच हर्गिस नहीं रखते लेकिन हम घरीबी की खुत्म करने की सोच रखते हैं हम घरीब अनात असहाय बुजर्ग विद्वाएं विकलांग दूर्दमन त्यारीदार लाचार बिमार लोगों की खिद्मत करके हम उस खुदा की रहमत को हासिल करना चाते हैं हम अपनी गुजाइश के हिसाब से दूर दूर दिहादू में पहुंच कर घरीब लोगों की खिद्मत करते हैं चाहे वो राशिर की खिद्मत हो चाहे वो कंबल कपड़े की खिद्मत हो चाहे वो उनको छोटे छोटे काम देकर उनका फ्यूचर बनाने की खिर्मत हो चाहे हम छोटे बच्चें को जो हमारे फ्रंट का मंचूरे है नरसरी से फारवी कलास तक फ्री एजुकेशन दिनाने की खिर्मत हो हम शुकर करते हैं उस मालक का जिसमें हमें ये जिद्धी भी दी और साथ में हमें खिर्मत करने का एक बहुत अच्छा मुका दिया एक बात मैं जरूर कहता चलूँ कि मेरा किसी भी सियासी पार्टी से कोई भी तरलुक नहीं है और ना ही में किसी के बुलाने पे कहीं हम जाते हैं जहां हमें गरीबों की खिदमत करने के लिए इशारह मिलता है हम उसी तरफ चल पड़ते हैं मैं यहां पबलक बेलफेर फरंट के जो के सर्दा जोरवार सिंग साथ की सदराई में यहां पहुंचा मैं अपने दिल की एहमी गराईयों से इस पूरी भरंट की जितनी तन्दीम के पराकेने मैडम साहिबान है और यह दूसरे लोग जो भी हमारे साथ यहां पहुंचे हाज साम के साथ पिसी साथ यह हमारे अपास के साब है मैं इन तमाम का अपने तहदिल से शुबर गजार हूँ सब लोग को इनके आशवासन से इनके नजरिये से जुड़ जाना चाहिए और चल कर हमारा मुलक जो है वो तरकीबर जा सकता है